बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to bs academy. Student, इस लेक्चर के अंदर हम लोग resistivity and its depend upon temperature study करेंगे। जी स्टूडेंट, resistivity हमारे पास क्या होती है? Resistivity एक्चुअली हमारे पास होती है अगर हम लोग किसी वायर की मीटर क्यूब को लेकर उसकी resistance को मेजर करें तो उसकी जो resistance होगी वो हमारे पास resistivity कहलाएगी। क्या मतलब कि अगर हमारे पास ये कोई कॉपर वायर का एक स्मॉल सेगमेंट है, अगर हम लोग क्या काम करें, इसकी क्यूबिक मीटर को मेजर कर लें और जो क्यूबिक मीटर की resistance आप लोगों के पास होगी वो क्या कहलाएगी, आप लोगों के पास resistivity कहलाएगी। मैं अगेन डेफिनेशन को रिपीट करता हूँ, the resistance of metre cube of a material, मतलब किसी भी materiel की जो क्यूबिक मीटर के अंदर resistance होगी उसको हम लोग क्या बोलते हैं, resistivity बोलते हैं। तो चलिए स्टूडेंट, ज़रा ये इसकी मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, इनको हम लोग ड्राइव करते हैं, किस तरह ड्राइव करने। देखिए स्टूडेंट, जो हमारे पास resistance होती है ये हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है लेंथ के साथ। मतलब कि जैसे जैसे आप लोग लेंथ इंक्रीज करेंगे तो क्या होगा, आप लोगों के पास resistance बढ़ेगी। क्या मतलब स्टूडेंट, फर्ज करिए कि मैं ज़रा इस लेंथ सेगमेंट को हाफ कर रहा हूँ, इसके अंदर मेरे पास, मैं कह रहा हूँ 50 ओम की क्या थी resistance. हमने क्या काम किया, इसकी लेंथ को डबल कर दिया। जैसी लेंथ को डबल करेंगे तो डेफिनेटली इधर भी 50 ओम की resistance हो जाएगी। तो अब बार 50 प्लस 50 कितनी होगी, 100 होगी। मतलब हम लोगों ने जैसे ही लेंथ बढ़ाई तो हमारे पास क्या हुआ, resistivity भी बढ़ गई, resistance भी बढ़ गई। ओके, और जो दूसरी चीज स्टूडेंट resistance होती है हमारे पास, वे इनवर्सली प्रोपोर्शन होती है इसके, इनवर्सली प्रोपोर्शन होती है हमारे पास एरिया के साथ। इसका मतलब क्या स्टूडेंट, यहाँ पर भी मैं क्या काम करता हूँ, एक स्मॉल एरिया पहले बनाता हूँ। फर्ज करिए स्टूडेंट, इसके अंदर मेरे पास 20 ओम की resistance थी, या सिंपल वर्ड में आप लोग ये कह लें कि यहाँ पर हमारे पास क्या था, हमने 20 स्टोन रखे हुए हैं इतने से एरिया के अंदर। स्टूडेंट जैसे ही हम लोग क्या काम करेंगे, इसका एरिया बड़ा करेंगे तो then क्या होगा, ये जो स्टोन 20 हम लोगों ने रखे हुए थे क्लोज क्लोज थे, then ये क्या हो जाएंगे, एक दूसरे से काफी फासले पर हो जाएंगे। तो it mean इनका ज्यादा फासले पर होने का क्या मतलब है कि हम जो भी चीज में से फ्लो करवाएंगे वो इजीली इजीली फ्लो कर जाएगी as compare to small area. It mean जो resistance है वो हमारे पास इनवर्सली प्रोपोर्शन होती है किसके साथ, एरिया के साथ। तो ये दोनों चीजें आप लोगों ने स्टूडेंट याद रखनी है। ये हमारे पास expression for the resistance directly proportion to the L, मतलब length, resistance inversely proportion to the to the area. तो स्टूडेंट इन दोनों क्वेश्चन को अगर हम लोग कंबाइन करें तो क्या होगा, हमारे पास आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ जाएगा एल अपॉन ए। स्टूडेंट जैसे ही हम लोग प्रोपोर्शनैलिटी का साइन खत्म करेंगे, हमें पता है दो चीज़ों का इजाफा होता है, एक इक्वल का साइन आएगा और साथ साथ कांस्टेंट आएगा। और ये जो कांस्टेंट है इसको स्टूडेंट बोलते हैं resistivity ऑफ द materiel, जिसको अभी हमने थोड़ी देर पहले डिफाइन किया था। इसकी वैल्यू को स्टूडेंट अगर हम लोग कैलकुलेट करना चाहें तो किस तरह से कैलकुलेट करेंगे, ये देखिए ए जो मेरे पास एरिया है डिवाइड हो रहा है उस साइड पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये जो लेंथ है आप लोगों के पास मल्टीप्लाई हो रही थी उस साइड पे जाके डिवाइड हो जाएगी, तो हमारे पास क्या आ जाएगी, resistivity आ जाएगी। अगर स्टूडेंट हम लोग resistivity का ऐसे यूनिट की बात करें तो वो कितना होगा, जरा सोचिए। देखिए हमारे पास जो resistance है इसका यूनिट तो हो गया ओहम, और जो एरिया होता है हमारे पास है मीटर स्क्वायर, और स्टूडेंट जो लेंथ होगी हमारे पास वो भी क्या होगी, मीटर होगी। तो क्या होगा, एक एम से एम कैंसिल हो जाएगा, जब एक एम से एम कैंसिल हो जाएगा बाकी हमारे पास क्या बचेगा, ohm metre, actually the S I unit of resistivity. तो स्टूडेंट, अ, हम लोग ये भी पढ़ रहे हैं कि एक्चुअल में क्या फैक्ट होते हैं temperature के और resistivity, चलिए उसको भी ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। अगर हम लोग resistance की बात करें जो conductor ऑफर करता है, क्यों करता है, ड्यू टू द कोलिजन, और किन के साथ, with atom of the lattice. Student lattice क्या होते हैं, लेटिस हमारे पास इमेजिनरी पॉइंट होते हैं जो किसी भी क्रिस्टल को डिफाइन कर रहे होते हैं। तो स्टूडेंट जैसे ही हम लोग temperature बढ़ाते हैं, मतलब कि ये देखिए, ये अगर आप लोगों के पास ये कोई भी एटम है तो ये अपनी अभी, आ, इक्विलिब्रियम की कंडीशन में कह रहे हैं, लेकिन एटम इक्विलिब्रियम में नहीं होता, ये अपनी इक्विलिब्रियम पर भी वाइब्रेट करता रहता है अपनी मीन पोजीशन पर। देखिए उस टाइम इसका एम्पलीट्यूड जो होता है बहुत स्मॉल होता है। तो हमने स्टूडेंट क्या काम किया, अभी इसको हीट दे दी, मतलब कि इसका temperature बढ़ा दिया। जैसे स्टूडेंट हम लोग इसका temperature बढ़ाएंगे तो क्या होगा, जो इसका एम्पलीट्यूड होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। एम्पलीट्यूड इंक्रीज होने से क्या होगा कि जो हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन थे, जो एक्चुअल में हमारे पास कंडक्टिविटी में मेन रोल प्ले कर रहे थे, अभी वो क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा इसके साथ टकराएंगे। तो जितनी दफा ये इसके साथ टकराएंगे उतनी दफा क्या होगा, हमारे पास resistance क्रिएट होगी। So that's why student temperature बढ़ाने से क्या होता है, हमारे पास एक्चुअल में एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन इंक्रीज हो जाता है। जब एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन इंक्रीज होता है तो हमारे पास जो एटम के साथ इलेक्ट्रॉन के टकराने के चांसेस होते हैं, प्रोबेबिलिटी क्या होती है, चांसेस होते हैं, ठीक है, तो वो क्या हो जाते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं। तो it mean कि हमारे पास जो resistance ऑफ the conductor है वो क्या होती है, इंक्रीज होती है with increase in the temperature. तो स्टूडेंट हमारे पास नेक्स्ट टर्म है कि temperature coefficient of resistance, के temperature coefficient of resistance को किस तरह से हम लोग डिफाइन कर सकते हैं।
The fractional change in resistance per kelvin, जी जो फ्रैक्शन चेंज होता है resistance के अंदर पर केल्विन, ये आपने याद रखना है पर केल्विन, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, temperature coefficient of resistance. तो स्टूडेंट इसको हम लोग मैथमेटिकली अल्फा से सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करते हैं और मैथमेटिकली इसको हम लोग कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, alpha is equal to R T minus R naught upon R naught T. Student R T के हमारे पास resistance है at T temperature, R naught के हमारे पास resistance at zero temperature. Student इसकी मुकम्मल डेरिवेशन है, लेकिन हमारे कोर्स के अंदर उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, that's why मैंने यहाँ पे डेरिवेशन नहीं की और डायरेक्टली आप लोगों को बता दिया। तो स्टूडेंट चलिए जरा हम लोग temperature coefficient और resistivity, resistance तो हमने बात कर ली, अभी resistivity की बात करते हैं। स्टूडेंट सेम डेफिनेशन है, आप लोगों ने इससे घबराना नहीं है, जस्ट आप लोगों ने याद कर रखना है। वहां पे फ्रैक्शन चेंज इन resistance था, तो यहाँ पे फ्रैक्शन चेंज इन कहाँ पर है, resistivity के अंदर है। तो स्टूडेंट्स को मैथमेटिकली हम लोग कुछ इस तरह लिखते हैं, अल्फा बराबर resistivity at T temperature, resistivity at zero temperature. Student इसको किस तरह निकालना है, आप लोग बिल्कुल वही उसी फार्मूले से निकाल सकते हैं। किस तरह निकालेंगे, देखो हमारे पास क्या था, R T minus R naught, मैं बस बता देता हूँ आगे आप लोगों ने खुद करना है इसको। और मेरे पास नीचे क्या था, बटे में are not T. Student याद रखिए जो मेरे पास resistance है, अभी हमने resistance को कैलकुलेट कर लिया, वो कितनी है, एल ओवर ए। स्टूडेंट जब मैं resistance की वैल्यू यहाँ पर पुट करूंगा, यहाँ पर पुट करूंगा, यहाँ पर पुट करूंगा, तो क्या होगा, एल ओवर ए फैक्टर हमारे पास हो जाएगा कैंसिल, तो बाकी हमारे पास यही चीज बचेगी। तो thank you so much student, कोई भी आप लोगों को क्वेश्चन हो तो आप लोग comment box के अंदर कमेंट करके पूछ सकते हैं।